Hello friends, welcome to my channel. आज के इस video में हम जानने वाले हैं megasporogenesis एंड megagametogenesis के बारे में, जो कि रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेकिन इस video को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही बायोलॉजी और बायोलॉजिकल फैक्ट्स से रिलेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। सो चलिए आज का video शुरू करते हैं। तो megasporogenesis इस टर्म का दो हिस्सा है, एक है मेगास्पोर और दूसरा है जेनेसिस, यानी कि मेगास्पोर का फॉर्मेशन और उसका डेवलपमेंट, यही होता है megasporogenesis. और दूसरी तरफ megagametogenesis, यहाँ पर भी दो टर्म है, एक है मेगा गैमेट और दूसरा है जेनेसिस। सो मेगा गैमेट और फीमेल गैमेट का प्रोडक्शन, उसका डेवलपमेंट, यही होता है megagametogenesis. सो इस video में बेसिकली हम लोग जानेंगे ओवरी के अंदर कैसे मेगास्पोर का फॉर्मेशन होता है, डेवलपमेंट होता है, और उसके बाद कैसे femalegametophyte का प्रोडक्शन होता है, यानी कि एम्ब्रायोसैक कैसे डेवलप्ड होता है। सो इसी के बारे में, इसके प्रोसेस के बारे में हम डिटेल में जानेंगे। ओके, तो अब हम megasporogenesis पर आते हैं। megasporogenesis कहाँ पर होता है? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी कि ओवरी, उसके अंदर जो ओव्यूल होता है उसी के अंदर ये सारा प्रोसेस हो रहा है। ये सारा कहानी का स्टार्ट होता है जब ओवरी के अंदर प्लासेंटा से ओव्यूल डेवलप्ड होना स्टार्ट करता है। सो इनिशियली जब ओव्यूल बस फॉर्म होना शुरू ही हुआ है तो उसमें दोनों तरीके का सेल होता है, एक होता है आउटर एपिडर्मल सेल और दूसरा होता है इनर हाइपोडर्मल सेल्स। तो अब हम स्टेप बाय स्टेप ओव्यूल का डेवलपमेंट देखेंगे, क्योंकि इसके साथ साथ ही स्पोर मदर सेल का प्रोडक्शन होगा और इस मेगास्पोर मदर सेल से ही बाद में मेगास्पोर का फॉर्मेशन होगा। डेवलपमेंट के साथ साथ दो चीज़ें होता है, एक तो मैंने बोला कि ओव्यूल के अंदर मेगास्पोर मदर सेल का प्रोडक्शन होता है और दूसरी तरफ ओव्यूल के बाहर दो इंटेगुमेंट का प्रोडक्शन होता है, एक आउटर इंटेगुमेंट और एक इनर इंटेगुमेंट, जो कि ओव्यूल को प्रोटेक्ट करता है। डेवलपमेंट के इनिशियल स्टेज में मैंने बोला कि दो तरीके का सेल होता है, एक है एपिडर्मल सेल और दूसरा है हाइपोडर्मल सेल। अभी इन्हीं सारे हाइपोडर्मल सेल्स में से एक सेल बहुत ही स्पेशल होता है जिसका साइज बाकी दूसरे हाइपोडर्मल सेल से थोड़ा बड़ा होता है, इसका न्यूक्लियस भी बड़ा होता है और बहुत ही प्रोमिनेंट होता है, इसका साइटोप्लाज्म बहुत ही डेंस होता है, यानी कि इसमें बहुत सारा न्यूट्रिएंट मटेरियल मौजूद होता है। और इसी हाइपोडर्मल सेल को हम बोलेंगे आर्चिस्पोरियल सेल। अभी इसी आर्चिस्पोरियल सेल का ट्रांसवर्स डिवीजन होगा, जिससे कि बाहर की तरफ प्राइमरी पैराइटल सेल और अंदर की तरफ प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल प्रोड्यूस्ड होगा। इसके बाद प्राइमरी पैराइटल सेल का बहुत बार वर्टिकल डिविजन होता है और इससे एक पैराइटल सेल का लेयर बन जाता है, और दूसरी तरफ अंदर की तरफ जो प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल था उसका फिर से डिवीजन नहीं होता और बाद में जाकर वही मेगास्पोर मदर सेल का काम करता है।
अभी इसके बाद हमारे पास है मेगास्पोर मदर सेल जो कि है डिप्लॉइड, और इससे प्रोड्यूस्ड होगा मेगास्पोर। लेकिन मेगास्पोर होता है हैप्लॉइड। सो डिप्लॉइड से हैप्लॉइड कैसे प्रोड्यूस्ड होता है? माइटोसिस से या मियोसिस से? मियोसिस से होता है। डिप्लॉइड से हैप्लॉइड होने के लिए यानी कि क्रोमोसोम सेट को हाफ करने के लिए मियोसिस होना ज़रूरी है। सो एक मेगास्पोर मदर सेल का मियोसिस डिवीजन होता है और इससे चार हैप्लॉइड मेगास्पोर प्रोड्यूस्ड होता है। ये चार मेगास्पोर उसके बाद एक ही लाइन या फिर एक्सिस में अरेंज हो जाता है, तो इसीलिए हम इसको बोलेंगे लीनियर टेट्राड। इन जनरल इसके बाद जो होता है कि इन चारों मेगास्पोर में से सिर्फ एक मेगास्पोर सर्वाइव करता है और बाकी तीन मेगास्पोर डिग्रेड कर जाता है। और ज़्यादातर केस में देखा गया है जो मेगास्पोर चैलाजल एंड की तरफ होता है वो सर्वाइव कर जाता है और बाकी तीन मेगास्पोर जो कि माइक्रोपाइलर एंड की तरफ थे वो सारे डिग्रेड कर जाता है। और इसी के बाद वो सर्वाइव किया गया मेगास्पोर धीरे धीरे डेवलप्ड होता है, बड़ा होता है और बाद में जाकर उसी से ही femalegametophyte यानी कि एम्ब्रायो सैक का प्रोडक्शन होता है। सो अभी यहाँ पर मेगास्पोर का प्रोडक्शन हो चुका है, यानी कि megasporogenesis बस इतना ही। अब इसके बाद इसी मेगास्पोर से femalegametophyte या फिर एम्ब्रायो सैक का प्रोडक्शन होगा, यानी कि megagametogenesis. तो चलिए इस प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। यही मेगास्पोर न्यूट्रिशन लेकर धीरे धीरे बड़ा होगा और एनलार्ज्ड होकर बनेगा एम्ब्रायो सैक, लेकिन इसके अंदर जो न्यूक्लियस था उसका डिविजन्स होगा। मेगास्पोर का जो हैप्लॉइड न्यूक्लियस है अभी उसका सक्सेसिव डिविजन्स होगा और ये जो डिविजन्स होगा ये मियोसिस नहीं, ये माइटोसिस होगा। एक न्यूक्लियस से दो, दो से चार और अल्टीमेटली चार से टोटल आठ न्यूक्लियस प्रोड्यूस्ड होगा एम्ब्रायो सैक के अंदर। डिवीजन के एकदम बाद ही यानी कि इनिशियली एम्ब्रायो सैक के अंदर जो आठ न्यूक्लियस प्रोड्यूस्ड हुआ है उनमें से चार न्यूक्लियस मौजूद होगा माइक्रोपाइलर एंड की तरफ और बाकी चार मौजूद होगा चलाजल एंड की तरफ, यानी कि एम्ब्रायो सैक के बिल्कुल दोनों ऑपोजिट पोल में मौजूद होगा। लेकिन इसके बाद दोनों पोल में से एक एक न्यूक्लियस सेंटर की तरफ धीरे धीरे आगे आएंगे, जिनको हम बोलेंगे पोलर न्यूक्ली। अब ये दोनों पोलर न्यूक्ली तो हैप्लॉइड है और सेंटर में आकर ये दोनों न्यूक्लियस आपस में फ्यूज हो जाएंगे और प्रोड्यूस करेंगे एक डिप्लॉइड न्यूक्लियस, जिसको हम बोलेंगे सेकेंडरी न्यूक्लियस या फिर डेफिनेटिव न्यूक्लियस। और दूसरी तरफ माइक्रोपाइलर एंड में जो तीन न्यूक्लियस है उनमें से जो सबसे बड़ा है यानी कि सेंटर का सेल वो सबसे बड़ा होता है, उसे हम बोलेंगे एग सेल और ओवम, और उसे ऊस्पोर भी कहा जाता है। और उसके दोनों तरफ जो सेल्स है उनको कहा जाता है साइनर्जीट्स और हेल्पिंग सेल, जो कि सेंटर के एक सेल को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है।
और माइक्रोपाइलर एंड में इन्हीं तीनों सेलों को एक साथ कहा जाता है एक एपरेटस, यानी कि एक एग सेल और दो साइनर्जिड्स, इन तीन सेल को एक साथ बोलेंगे एक एपरेटस। लेकिन इन सेलों में कोई भी वॉल नहीं होता, यानी कि इनको न्यूक्लियस कहना ज़्यादा बेटर है। और इनके बाहर जो साइटोप्लाज्म होता है वो बहुत ही घना और विस्कस होता है। एक सेल के साइड में जो दो साइनर्जिड सेल मौजूद होता है उनके अंदर एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दिखता है, जिनको हम बोलेंगे फिलीफॉर्म एपरेटस। अभी हम आएंगे इसके ठीक ऑपोजिट पोल में, यानी कि चलाजल एंड में। यहाँ पर भी तीन न्यूक्लियस मौजूद होता है जिनको कहा जाता है एंटीपोडियल सेल। तो ये हो गया एक मैच्योर एम्ब्रायो सैक का स्ट्रक्चर, यानी कि चलाजल एंड की तरफ तीन एंटीपोडियल सेल, बीच में एक डिप्लॉयड डेफिनेटिव न्यूक्लियस और सेकेंडरी न्यूक्लियस, और माइक्रोपाइलर एंड में एक एग सेल और दो साइनर्जिड। सो मैंने वीडियो में एम्ब्रायो सैक का डेवलपमेंट जैसा बोला, उस टाइप के डेवलपमेंट को कहा जाता है मोनोस्पोरिक टाइप या फिर पॉलीगोनम टाइप। लेकिन इसके अलावा भी और भी कुछ टाइप होता है, लेकिन मोनोस्पोरिक टाइप ही एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इस टाइप के एम्ब्रायो सैक डेवलपमेंट को मोनोस्पोरिक टाइप कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो चार, अ, मेगास्पोर प्रोड्यूस्ड हुआ था, यानी कि लीनियर टेट्राड्स, उनमें से सिर्फ एक मेगास्पोर फंक्शनल होता है और बाकी तीन मेगास्पोर डिग्रेड कर जाता है, इसीलिए इसको कहा जाता है मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। लेकिन इसके अलावा भी bisporic, trisporic and tetrasporic type of development भी होता है, यानी कि अगर लीनियर टेट्राड्स में से दो सेल डिग्रेड हो जाता है और बाकी दो सेल फंक्शनल मेगास्पोर बनते हैं, उसे हम बोलेंगे बाइस्पोरिक डेवलपमेंट। अगर तीन स्पोर फंक्शनल बनते हैं और एक मेगास्पोर डिग्रेड हो जाता है तो उसे हम बोलेंगे ट्राइस्पोरिक डेवलपमेंट। और सबसे आखिर में अगर चार मेगास्पोर ही फंक्शनल बनते हैं, कोई भी डिग्रेड नहीं होता, तो उसे हम बोलेंगे टेट्रास्पोरिक टाइप ऑफ डेवलपमेंट। अगर आपको monosporic, bisporic, trisporic and tetrasporic पर एक सेपरेट वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उस पर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो megasporogenesis एंड megagametogenesis बस इतना ही, क्योंकि एम्ब्रायो सैक बिल्कुल रेडी है डबल फर्टिलाइजेशन के लिए। सो मिलते हैं इस सीरीज के अगले वीडियो में जिसका टॉपिक होगा डबल फर्टिलाइजेशन। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, लेकिन कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि ये व्हाइट बोर्ड में एनिमेशन करके पढ़ाने का कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा, अच्छा है या बुरा है, तो उससे मुझे समझने में थोड़ी हेल्प होगी। और हाँ, ऐसे ही नॉलेजेबल कंटेंट और पोस्ट के लिए आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हो, जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया है, तो एक लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Stay happy, be healthy.